आज लेकर आये हैं हम आपके लिए फोधी टेस्टी मज़दार प्रेट पकोड़े करbonne के लिए मैंने आपध देखी हैं गायं कि मात अवाल लिए जिनको मैंने वहईल कर लिया था वहईल करने के बाद छील कर हौलों reag लिया यहें पर कुछ मसाले ओड करेंगे जैसे आदा मरी पाउडर आदा चम्मचाषी पाउडर सी गालесп संगं और डालेंगे स्वादा नसार नमाद थोड़ी समेस में हिंग भी डाल रही हो यहीं पर हम डालेंगे हरी मिर्ची और कद्दू कस किया हुआ अधरक इससे बहुती टेस्ट अच्छा आता है यहीं पर डालूंगे आदा कटोरी मटर दो बड़े साइज के प्याज चॉप किये हुए और डालेंगे बारी कटा हुआ हरा धनिया अब इन सभी को हम अच्छे से हातों से मिक्स कर लिए सारे मसालों को मैं हातों से या अच्छे से मिक्स कर लिना है देखिए यह हमारी फिलेंग बन कर विल्कुँ तयार है अब यहाँ पर मैंने लिया है दो बड़े कटोरी बेशन यहीं पर डाला है स्वादा नुसार नमक आदा चमच कस्मीरी लाल मिर्च और डालूँगी आदा चमच हल्दी पाउडर कलर के लिए इसे हमारा बहुती अच्छा कलर आएगा यहीं पर मैं डालूँगी आदा चमच से कब मीठा सोड़ा और इसको हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर एक अच्छा गोल बनाएंगे ध्यार रखें कि गोल ज्यादा पतला या ज्यादा गाड़ा नहीं होना चाहिए हमें थोड़ा थोड़ा पानी करकर ही इसको घूलना है नहीं तो इसमें लम्स पढ़ जाएगे मैं यहाँ चमच की साइद्वा से गोल नहीं हो आप किसी भी भ सकरे के। इसी तरीके से हमें इसे थोड़ा थोड़ा पानी करके घोलना है देखिए यहाँ पर यह हमारा परफेक्ट घोल बनकर बिल्कुल तयार है इसी तरीके का हमें घोल चाहिए यही पर मैंने यह प्रेड लिए हैं अब एक एक करके हम ब्रेड पर इस फिलिंग को लगाएंगे आप किसी चम्मच की सायता से या किसी चाकू की सायता से इस फिलिंग को इस तरह से ब्रेड पर लगाना है हम एक एक करके तीन ब्रेड पर इस फिलिंग को में लगाऊंगे बहुती टेस्टी मज़ेदार बनते हैं बलकुल हलवाई स्टैल कुरकुरे सॉफ्ट और बहुती ज़्यादा टेस्टी बाहर से बहुती ज़्यादा कुरकुरे अंदर से बहुती ज़्यादा सॉफ्ट और बहुती टेस्टी मज़ेदा एक बार इस तरीके से जरूर बना कर देखें यहाँ पर हमारे ब्रेड पर फिलिंग लग गई है अब यहीं पर हम इनके उपर एक एक ब्रेड और लगा देंगे और इनको एक चाकू की सायता से बीच में से काट लेंगे एक हाथ से दबा कर यह काट है नहीं तो हमारे ब्रेड तूट भी सकते हैं इस तरीके से काटने से हमारे ब्रेड अच्छे से कट जाते हैं बल्कुल भी नहीं तूटते हैं देखे इस तरीके से मैं ब्रेड को काट लूँगे यही पर मैंने कडाई रख दीया, कडाई में डाला है मैंने oil, oil हमारी अच्छी से गरम हो गया है oil हमें अच्छी से गरम करना है, gas का flame मीडियम रखना है, देखिए एक ब्रेड लोगे इस तरीके से इसमें टिप करेंगे चारो तरफ से और कडाई में छोड़ देंगे इस तरीके से मैं एक एक करके सारे कड़ाई में छोड़ती जाऊंगी गैस का फ्लेम लो ना रखें, मीडियम ही रखें नहीं तो लो रखने पर हमारे इन में ओयल भर जाता है और टेस्टी नहीं लगते जह infection देखें एक साट से पग गए थे मैं दूसरी साट से इनको अच्छे से पलट दिया है हमें इनको ऐसे ही अलट पलट करके सेered रहे हैं जिससे कह specification कि हमारे बाहर से क्रिस्पी रहे हैं देखिए एक साइट से हमारे बहुत अच्छी सिख गए हैं अब इनको हम दूसरी साइट से भी पलट कर सिख लेंगे देखिए अब यह हमारे दौनों साइट से अच्छी से सिख गए हैं अब हम इनको एक एक करके बाहर निकाल लेंगे हमारे टेस्टी क्रिस्पी कुरकुरे और अंदर से सॉप्ट प्रेड पकोडे बल्कुल बनकर रेड़ी है वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज हमारे जैनल टो लाइक सेर और सब्सक्राइब करें